तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग polytechnic entrance exam की जो chemistry है उसका जो चैप्टर नंबर 12 है वैद्युत रसायन Electro Chemistry, तो इसको कवर करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में हम लोग थ्योरी को कवर करेंगे, उसके बाद अगला जो वीडियो आएगा उसमें हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चंस को सॉल्व करने से पहले यदि आप थ्योरी पढ़ लेंगे अच्छे से तो आपको कोई भी सम-, समस्या नहीं होगी आपको अपने जो प्रश्न होंगे उनको सॉल्व करने में। तो चलिए बिना वक्त गवाए हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मेरा नाम अनिल और आप देख रहे हैं Anil Study Centre. तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो वैद्युत रसायन है उसमें सबसे पहले जो टॉपिक है वह है वैद्युत अपघट्य तथा वैद्युत अनअपघट्य। तो ये चीज़ें क्या हैं, तो यहाँ पर देखिए जो आपके वैद्युत अपघट्य होते हैं वह क्या होते हैं, वे पदार्थ जो जलीय विलयन अथवा गलित अवस्था में विद्युत का प्रवाह कर सकते हैं तथा इसके फलस्वरूप भौतिक व रासायनिक परिवर्तन होते हैं तो वैद्युत अपघट्य कहलाते हैं। देखिए जो आपके वैद्युत अपघट्य होते हैं उनमें क्या होता है, आपके जलीय विलयन अथवा गलित अवस्था में विद्युत का प्रवाह हो जाता है और उसके बाद उनमें आपका भौतिक व रासायनिक परिवर्तन भी होता है। यदि आपका कोई पदार्थ ऐसा है तो वह आपका किसके अंतर्गत आएगा, वैद्युत अपघट्य के अंतर्गत आएगा तथा इस प्रक्रम को वैद्युत अपघटन कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल दिए गए हैं, अम्ल, क्षार तथा लवण वैद्युत अपघट्य होते हैं। जो आपका एसिड है, बेस है और जो यहाँ पर आपके सॉल्ट होते हैं ये आपके क्या होते हैं, यहाँ पर आपके वैद्युत अपघट्य होते हैं। तो ये हो गया वैद्युत अपघट्य के बारे में। अब जस्ट इसी का जो यहाँ पर अपोजिट होता है वह क्या होता है, वैद्युत अनअपघट्य। वे पदार्थ जिनके जलीय विलयन अथवा पिघली हुई अवस्था में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती, विद्युत अनअपघट्य कहलाते हैं। जैसे चीनी, यूरिया, ग्लूकोज। तो चीनी, यूरिया और ग्लूकोज, ग्लूकोज में क्या होता है कि आपका यहाँ पर यदि उनकी जली, जलीय अवस्था या फिर पिघली हुई अवस्था होगी तो उनमें आपका जो विद्युत धारा है वह प्रवाहित नहीं होती। तो ये आपका क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर विद्युत अपघट्यों के देखिए प्रयोग यहाँ पर कुछ लिखे हुए हैं, कहाँ पर प्रयोग किया जाता है। जैसे कि कोई भी यहाँ पर आपकी धातु है उसमें यदि विद्युत का प्रवाह करना है तो विद्युत लेपन में यहाँ पर कर सकते हैं, धातुओं के विद्युत शोधन में कर सकते हैं। यदि आपका करंट अच्छा करना है वहाँ पर, मतलब कि विद्युत अच्छे से प्रवाह हो तो वहाँ पर विद्युत शोधन में भी कर सकते हैं। धातुओं के तुल्यांकी भार ज्ञात करने में कर सकते हैं, विद्युत मुद्रण में कर सकते हैं, विद्युत धातुकर्म में कर सकते हैं, औषधियों, कार्बनिक एवं अकार्बनिक यौगिकों के निर्माण में भी कर सकते हैं। तो ये विद्युत अपघट्यों के आपके अनुप्रयोग हैं, इनको आप जरूर पढ़िए, इनको याद कर लीजिए, आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं ऑप्शन के रूप में। अब देखिए दोस्तों आगे है आपका आयनन या वियोजन। तो ये क्या होता है, किसी वैद्युत अपघट अपघट्य को जल या अन्य किसी आयनीकारक विलायक में घोलने पर वह अपनी अवयव कणों में यदि विभाजित हो जा रहा है तो वह क्या होता है आपका यहाँ पर आयनन कहलाता है। आयनन की जो आपका ये शब्द है, इससे भी आप समझ पा रहे होंगे कि किसी वैद्युत अपघट्य को जल या किसी अन्य आयनीकारक विलायक में घोलने पर यदि वह अपने आयनों में विभक्त हो जा रहा है, आयन जो आपका आयनन है उसका मतलब क्या है कि अपने आयनों में विभक्त होना है। तो अपने आयनों में यदि विभक्त हो जाता है तो उसके लिए क्या बोलते हैं, आयनन बोलते हैं। सोडियम क्लोराइड को जल में घोलने पर यह सोडियम आयन व क्लोराइड आयन में विभाजित हो जाता है। जैसे कि NaCl है तो ये आपका Na plus ion और Cl minus ion में विभाजित हो गया। और आपको एक चीज़ और पता होना चाहिए कि जो यहाँ पर आयनन समीकरण होता है या फिर अपक्रिया होती है वह आपकी एक उत्क्रमणीय अपक्रिया होती है। और यहाँ पर देखिए जो आपको पॉजिटिव होता है वह आपका कैथोड, जो आपका निगेटिव होता है वह आपका एनोड होता है। वही नीचे देखिए लिखा भी होगा। अब आगे देखिए यहाँ पर क्या है, अब यहाँ पर है आरेनियस ने अठारह सौ सत्तासी में वैद्युत अपघटन अपघटनीय वियोजन आयनन संबंधी नियम दिया, जिसके अनुसार जब किसी वैद्युत अपघट्य को जल या अन्य किसी आयनीकारक में विलायक में घोला जाता है तो उसके वैद्युत जो अणु होते हैं वह आपके आवेशित कणों में विभक्त हो जाते हैं, जो आपके आयन के रूप में आपको दिखते हैं, जो मैंने आपको बताया। अब आगे आयन जो होते हैं वह आपके दो प्रकार के होते हैं, एक होता है धनावेशित आयन, एक होता है ऋणावेशित आयन। धनावेशित आयन को धन आयन और ऋणावेशित आयन को ऋण आयन बोलते हैं। अब आगे जो मैंने अभी आपको बताया आयनन एक उत्क्रमणीय क्रिया है। फिर देखिए आगे यहाँ पर किसी वैद्युत अपघट्य के रासायनिक व भौतिक गुण आयनों की प्रकृति व मात्रा पर निर्भर करते हैं। फिर यहाँ पर नेक्स्ट है कि किसी वैद्युत अपघट्य को जल में घोलने पर सभी अणु आयनित नहीं होते। किसी वैद्युत अपघट्य के अणुओं का वह मान जो आयनों के रूप में विभाजित हो जाता है वह आपकी आयन की मात्रा फिर वियोजन की मात्रा कहते हैं। जैसे कि मैं मतलब कि यहाँ पर कहने का ये है कि जैसे कि आप वैद्युत अपघट्य को जल में घोलेंगे तो पूरा विभाजित पूरा आपका नहीं घुलता, तो जो आपका पार्ट घुल जाता है मतलब कि जो आपका यहाँ पर आयन आयनों के रूप में विभाजित हो जाता है उसको क्या बोलते हैं, आयनन की मात्रा फिर वियोजन की मात्रा बोलते हैं, जो आपका यहाँ पर आयनित हो जाएगा। तो ये हो गया। अब आगे यहाँ पर देखिए आगे क्या है, अब आगे आता है आयनन की मात्रा का फार्मूला। तो यहाँ पर फार्मूला आपको आसानी से निकाल सकते हैं कि जितना यहाँ पर आपका जो वियोजित अणुओं की संख्या है और आगे आपके कुल अणुओं की संख्या, तो ये आपकी आयनन की मात्रा आ जाएगी। तो आयनों में विभाजित अणुओं की संख्या अपॉन में आपको अणुओं की कुल संख्या रखनी है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे यहाँ पर आयनन की मात्रा को प्रभावित करने वाले कारक दिए गए हैं। तो यहाँ पर पहला कारक है कि वैद्युत अपघट्य की प्रकृति पर यह निर्भर करता है। वैद्युत अपघट्य की प्रकृति पर कैसे निर्भर करता है? यदि आपका प्रबल वैद्युत अपघट्य होगा तो आपका आयनन अधिक होगा, यदि आपका दुर्बल वैद्युत अपघट्य होगा तो आपका आयनन भी कम होगा। तो ये आपका वैद्युत अपघट्य की प्रकृति पर भी निर्भर करता है कि दुर्बल है कि यहाँ पर आपका प्रबल है। आगे है तनुता। तनुता यदि आप बढ़ा देंगे तो यहाँ पर जो आयनन है वह आपका अधिक हो जाता है। फिर यहाँ पर ताप है, यदि आप टेम्परेचर बढ़ाएंगे तब भी आपका अधिक आयनन होता है। फिर यहाँ पर विलायक की प्रकृति होती है कि ध्रुव ध्रुवीय विलायक में अध्रुवीय विलायक की अपेक्षा अधिक आयनन होता है। यदि आपका विलायक ध्रुवीय है तो यहाँ पर आपका आयनन अधिक होगा, यदि अध्रुवीय है तो आयनन कम होगा। अब आगे है सम आयनों की उपस्थिति यहाँ पर भी निर्भर करती है।
समान आयन के कारण आयनन कम हो जाता है, इसे हम लोग सम आयन प्रभाव कहते हैं। यदि आपके समान आयन हो जाएंगे तो यहाँ पर आपका जो वैद्युत जो आपकी आयनन है वह क्या होता है, कम हो जाता है। तो जैसे कि यहाँ पर N H four C L की उपस्थिति में N H four O H का जो आयनन होता है वह क्या होता है, घट जाता है, क्योंकि ये समान आयन हो जाते हैं। तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। तो अभी तक मैंने क्या पढ़ा है देखिए, अभी यहाँ पर आपको मैंने बताया वैद्युत अपघट्य के बारे में, वैद्युत अनपघट्य के बारे में और आयनन के बारे में, और आयनन का किस पर निर्भर करता है वो बता दिया। अब यहाँ पर है वैद्युत अपघटन। तो देखिए वैद्युत अपघटन क्या होता है, यदि किसी यौगिक की द्रवित अवस्था या विलयन की अवस्था में वैद्युत धारा प्रवाहित करके यौगिक को अपघटित करने की जो क्रिया होती है वह आपका वैद्युत अपघटन कहलाती है। जैसे कि आपका क्या होता था वैद्युत अपघट्य में कि यहाँ पर आपके गलित अवस्था या फिर जलीय अवस्था में क्या होता था, वैद्युत धारा प्रवाहित करने पर यदि प्रवाहित हो जा रही तो वह आपके वैद्युत अपघट्य कहलाते थे। लेकिन यदि ये क्रिया की बात करें तो जो एक क्रिया होती है वही आपकी क्या होती है, वैद्युत अपघटन होती है। इस प्रक्रम में वैद्युत धारा प्रवाहित करने पर आयनन अपने से विपरीत आवेशित इलेक्ट्रोडों की ओर चलने लगते हैं, वहां पहुंचकर ये क्या हो जाते हैं, उदासीन हो जाते हैं। तो ये आपका क्या होता है, वैद्युत अपघटन होता है। देखिए नीचे लिखा हुआ है वैद्युत धातुकर्म में धात्विक यौगिक का अपचयन धात्विक धारा की सहायता से धातु में किया जाता है। यदि आपका वैद्युत धातुकर्म हो रहा है तो उसमें क्या होता है कि धात्विक जो, जो यौगिक का अपचयन होता है वह वैद्युत धारा की सहायता से धातु में किया जाता है। तो ये हो गया। अब यहाँ पर आगे आता है जो आपका वैद्युत अपघटन की क्रियाविधि होती है वह क्या होती है। तो यहाँ पर देखिए इसकी क्रियाविधि क्या होती है, जल में घोलने पर वैद्युत अपघट्य धन अथवा धन तथा ऋण आयन में क्या हो जाते हैं, विभाजित हो जाते हैं, वियोजित हो जाते हैं। तो विद्युत धारा प्रवाहित करने पर क्रमशः कैथोड और एनोड की ओर चलने लगते हैं तथा कैथोड एवं एनोड पर पहुंचकर निरावेशित हो जाते हैं। तो जो मैंने अभी आपको बताया, जैसे गलित अवस्था NaCl है यहाँ पर गलित अवस्था में, तो यहाँ पर देखिए NaCl अपने आयनों में वियोजित हुआ, Na plus और Cl minus ion में वियोजित हो गया। अब यहाँ पर देखते हैं कौन सा यहाँ पर आपका कैथोड है, कौन सा एनोड है। तो अभी मैंने बताया धनायन वाला क्या हो जाएगा कैथोड, जो आपका ऋण आयन है वह आपका हो जाएगा एनोड पर, तो वो हो गया। अब वही नीचे देखिए लिखा हुआ है, अतः गलित अवस्था में मतलब गलित NaCl का वैद्युत अपघटन करने पर कैथोड पर सोडियम तथा एनोड पर Cl2 प्राप्त होता है। जहाँ कैथोड होगा वहाँ आपका सोडियम होगा और जहाँ एनोड होगा वहाँ आपका क्लोरीन गैस होगी। अब आगे यहाँ पर दूसरा नंबर जैसे कि दिया है कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन का जब आप वैद्युत अपघटन करेंगे तो सी यू एस ओ फोर, अब इसका क्या कर रहे हैं वैद्युत अपघटन, तो सी यू टू प्लस और उसके बाद S O four two minus में आपके आयनन में विभाजित हो जाएगा। अब आगे यहाँ पर देखिए कौन सा यहाँ पर आगे होगा, तो सी यू टू प्लस आपका क्या हो जाएगा कैथोड पर जाएगा। जो यहाँ पर आपका ओ एच, जब आप इसकी क्रिया कराएंगे तो आपका ओ एच मिलेगा, ओ एच क्या जाएगा आपका एनोड पर जाएगा। तो यहाँ पर है अतः कॉपर सल्फेट के जलीय विलयन का वैद्युत अपघटन करने पर कैथोड पर आपका सी यू तथा एनोड पर O2 प्राप्त होती है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई, मतलब कि जो आपका धन वाला होगा वह कैथोड पर जाएगा, जो आपका ऋण वाला होगा वह आपका एनोड पर जाएगा। तो ये क्लियर हो गया। अब आगे यहाँ पर देखिए, आगे और यहाँ पर वही चीज़ देखिए फिर से दी गई है एक एग्जाम्पल के द्वारा कि जो आपका एजी है वह आपका कैथोड पर जाएगा, जो आपका OH है, आपका जलीय विलयन का OH है, वह आपका कहाँ पर जाएगा, एनोड पर जाएगा। तो वही चीज़ आपकी आगे दी गई है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब आगे यदि आपसे वैद्युत अपघटन के उपयोग पूछा जाए तो आप क्या बोलेंगे कि स्पेसक्राफ्ट तथा नाभिकीय पनडुब्बी में ऑक्सीजन के उत्पादन के लिए, धातु के लेपन में, ईंधन के लिए हाइड्रोजन के उत्पादन में, धात्विक सतहों जैसे चाकू या औजार पर विद्युत अपघटन द्वारा स्थायी चिन्ह खुरचने में। तो ये आप क्या करेंगे, इसके उपयोग को लर्न कर लेंगे। अब आगे यहाँ पर आता है जो फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम है। तो ये फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम क्या बोलते हैं, तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, वे नियम जो इलेक्ट्रोडों पर विद्युत धारा प्रवाहित होने के साथ साथ पदार्थ की एकत्र होने को यहाँ पर निर्देशित करते हैं तो फैराडे के नियम कहलाते हैं। तो फैराडे के नियम में क्या था कि यहाँ पर देखिए विद्युत धारा प्रवाहित होने के साथ साथ पदार्थों के एकत्र, मतलब कि आयनों के रूप में जो यहाँ पर एकत्र होते हैं उनको निर्देशित करते हैं। तो देखिए फैराडे के यहाँ पर पहला नियम क्या था, दो नियम थे। पहला नियम यहाँ पर है कि किसी आयन का विद्युत अपघटन के समय मुक्त द्रव्यमान प्रवाहित धारा की मात्रा के समानुपाती होता है। धारा की मात्रा मतलब कि आपका आवेश हो जाता है, क्यू हो जाता है। तो किसी आयन का विद्युत अपघटन के समय मुक्त द्रव्यमान प्रवाहित, जो आपका मुक्त द्रव्यमान होता है आपका W, वह प्रवाहित धारा के आपका क्या होता है, मात्रा के समानुपाती होता है। मतलब कि आपका प्रवाहित द्रव्यमान W हो गया, जो आपका द्रव्यमान है मुक्त द्रव्यमान W हो गया, जो प्रवाहित विद्युत धारा की मात्रा है वह आपका क्या हो गई, क्या हो गई, Q हो गई। तो इसके क्या होता है, समानुपाती होता है। जो W है मुक्त आयनों का द्रव्यमान है, Q आवेश मतलब कि यहाँ पर विद्युत धारा की मात्रा होती है। अब यहाँ पर देखिए हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पर होता क्या है कि आप ये समानुपाती वाला चिन्ह हटाएंगे और यहाँ पर एक नियतांक लगाएंगे Z, जिसको हम लोग विद्युत रासायनिक तुल्यांक बोलते हैं। Z की वैल्यू क्या होती है, ई अपॉन यहाँ पर छियानवे हज़ार पाँच सौ होती है। ई आपका क्या होता है, तुल्यांकी भार होता है। तो ये हो गया। अब यही देखिए जो छियानवे हज़ार पाँच सौ है, देखिए यही आपका एक फैराडे के क्या होता है, बराबर होता है। तो वही देखिए लिखा हुआ है कि एक फैराडे बराबर छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलाम। तो इसकी जगह आप यहाँ पर फैराडे एक फैराडे भी लिख सकते हैं। तो ई अपॉन एफ आ जाएगा। अब यहाँ से देखिए हम लोग फार्मूला निकालते हैं, तो डब्लू बराबर ये आपका जेड है और आपको पता है क्यू बराबर क्या होता है, I T. तो क्यू की जगह हम लोग I T लिख देंगे तो क्या हो जाएगा, डब्लू बराबर जेड I T. तो ये भी आपके का अब ये भी अब आप तो ये भी आपका एक फार्मूला हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आगे है कुछ न्यूमेरिकल्स दिए गए हैं। तो देखिए उदाहरण नंबर वन में आपसे बोला गया है जैसे कि जीरो दशमलव एक ग्राम तुल्यांक ए जी प्लस आयनों को निक्षेपित करने के लिए कितना विद्युत की आवश्यकता होगी, ये आपको बताना है। तो यहाँ पर देखिए जैसे दिया गया है एक आपका अपक्रिया मेथड होता है, एक जो मैंने अभी आपको फैराडे का प्रथम नियम बताया इसमें जो फार्मूला था उससे भी सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अपक्रिया मेथड में क्या होता है कि आपका ए जी प्लस ये आपका यहाँ से एक आयन क्या होगा निकलेगा, तो ये आपका ए जी बचेगा। तो एक मोल, एक मोल ये आपका एक फैराडे, फिर इधर आपका एक मोल। तो यहाँ पर क्या लिखा है देखिए, क्योंकि एक मूल जो आपका ग्राम तुल्यांक है वह आपके ए जी प्लस आयनों को निक्षेपित करने के लिए आवश्यक विद्युत की मात्रा एक फैराडे है। तो जब आपका जीरो दशमलव एक होगा तो यही आपका क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में आ जाएगा, तो जीरो दशमलव एक फैराडे आपका आंसर आ जाएगा। तो ये तो हो गया आपका अपक्रिया मेथड। थोड़ा सा ये आपको हार्ड भी लग सकता है, तो आप इसको नहीं करना चाहते तो आप इसका क्या कर सकते हैं, सूत्र वाला जो मेथड है वो भी लगा सकते हैं। यदि आपको वो फार्मूला वो वाला मेथड आपको थोड़ा हार्ड लग रहा है तो आप ये वाला लगा सकते हैं फार्मूला मेथड। तो इसमें देखिए क्या होता है, W बराबर Z I Z I T, formula पता ही है आपको, और I T बराबर आपको Q दिया गया है, और आपको पता है Z बराबर क्या होता है, Z बराबर होता है ई अपॉन एफ। तो Z की जगह हम लोग कितना रख देंगे, ई अपॉन एफ। अब देखिए क्वेश्चन में जीरो दशमलव एक तुल्यांक दिया गया था, तो ये आपका W अपॉन ई का मान होता है जीरो दशमलव एक ग्राम तुल्यांक, तो ये आपका W अपॉन ई का मान हो जाएगा। तो हम लोग क्या करेंगे, Q अपॉन एफ बराबर कितना हो जाएगा, जीरो दशमलव एक। अब यहाँ से हम लोग Q की वैल्यू ज्ञात करेंगे तो जीरो दशमलव एक आपका फैराडे आ जाएगा। यही आपको निकालना था इस क्वेश्चन में। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन फिर से आप देखिए, यदि आप सेम क्वेश्चन है इसी तरह का, यदि आप यहाँ पर अपक्रिया मेथड लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, वो आपको थोड़ा सा हार्ड लग सकता है, तो आप अपक्रिया मेथड ना लगा के आप यहाँ पर फार्मूला मेथड लगा सकते हैं। W बराबर क्या होता है, जेड I T, Z की जगह ई अपॉन एफ, या फिर यहाँ पर आप छियानवे हज़ार पाँच सौ भी लिख सकते हैं। फिर इंटू में आई का मान क्वेश्चन में दिया गया है ए, ए कितना दिया है एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में देखिए जीरो दशमलव नौ दशमलव छः पाँच मिनट तक एक एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है, तो एक दिया है। आगे यहाँ पर नौ दशमलव छः पाँच आपका ये टाइम दिया है और ये आपका भी मिनट में, तो इसको सेकंड में चेंज करेंगे तो साठ से मल्टीप्लाई कर दिया। जब इसको सॉल्व करेंगे आप और ई की वैल्यू जब आप रखेंगे तो टोटल आपका निकल के कितना आएगा यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका निकल के आएगा जीरो दशमलव एक जीरो ए, जीरो दशमलव एक नौ जीरो पाँच ग्राम परमाणु भार आप निकल आएगा, तो उसमें दो से भाग देंगे तो आपका ये आपका क्या हो जाएगा, तुल्यांकी भार जो आपका आंसर है ये आपका निकल आएगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं फैराडे के द्वितीय नियम की ओर, जो यहाँ पर सेकंड लॉ है। तो देखिए यहाँ पर क्या बोलते हैं सेकंड लॉ में कि जो यहाँ पर आपके मुक्त द्रव्यमानों का अनुपात है और जो यहाँ पर आपके तुल्यांकी भारों का अनुपात है वह आपके क्या होते हैं, एक दूसरे के समानुपाती होते हैं। जब आपके समानुपाती होंगे तो देखिए जब विद्युत की समान मात्रा विभिन्न विद्युत अपघट्यों में से प्रवाहित की जाती है तो इलेक्ट्रोडों पर मुक्त विभिन्न आयनों के द्रव्यमान उनके तुल्यांकी भारों के समानुपाती होते हैं। जैसे कि ये आपका W क्या होता है, E के समानुपाती होता है। यदि आपका यही दो बार हो तो W upon W one upon W two जो होगा वह आपका E one upon E two के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो वही चीज़ बोली गई है। अब यहाँ पर आपको होता है W बराबर क्या हो जाएगा, जेड वन I T, इधर आपका जेड टू आई टी. अब यहाँ से क्या होगा, आपका जो ई है वह आपका जेड के भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, समानुपाती हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर ई वन जेड वन ऊपर है, ई वन ऊपर है, मतलब कि दोनों एक दूसरे के समानुपाती हो जाएंगे। अब जब ई बरा ई प्रोपोर्शनल आपका जेड हो गया, अब यहाँ पर क्या करेंगे, प्रोपोर्शनल हटाएंगे, इधर हम लोग क्या लगाएंगे, एक यहाँ पर नियतांक लगाएंगे, जो आपका एफ है, जो आपका एफ होता है वही आपका फैराडे नियतांक होता है, जिसको हम लोग यहाँ पर किससे प्रदर्शित करेंगे, एफ से, जिसका मान होता है छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम। तो ये आप समझ गए होंगे, एक फैराडे बराबर छियानवे हज़ार पाँच सौ कूलम। तो ये इस तरह होता है। अब देखिए आगे, आगे यहाँ पर क्या दिया गया है, आगे यहाँ पर आपको एक यही एग्जाम्पल दिया गया है कैसे सॉल्व करना। तो कुछ नहीं किया गया, आप इसको आप करेंगे तो कॉपर का जो भार है वह आपका कॉपर के तुल्यांकी भार के बराबर हो जाएगा, जो आपका सिल्वर का भार है वह सिल्वर की तुल्यांकी भार के बराबर हो जाएगा। जिसको जिसकी वैल्यू ज्ञात करनी है उसकी वैल्यू आप आसानी से ज्ञात कर लेंगे। तो ये हो गया दोस्तों। अब यहाँ पर देखिए लास्ट टॉपिक क्या दिया गया है कि वैद्युत रासायनिक सेल क्या होता है। तो मैंने दोस्तों एक क्वेश्चन एक चैप्टर में इसको बताया हुआ था कि वैद्युत रासायनिक सेल क्या होता है। तो वैद्युत रासायनिक सेल आपकी वह युक्ति होती है जो आपकी रासायनिक ऊर्जा की प्रयोग करके विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। तो इसमें आपके दो इलेक्ट्रोड होते हैं, एक जिसमें से एक पर ऑक्सीकरण तथा दूसरे पर आपका क्या होता है, अपचयन होता है। उदाहरण के लिए वोल्टी सेल, तो यहाँ पर देखिए वोल्टी सेल के बारे में भी बताया गया है, उसके बारे में भी मैंने आपको बताया था उस वीडियो में। तो इसमें क्या होता है कि आपका देखिए विद्युत रासायनिक परिवर्तन कराने के लिए एक पात्र में किसी विद्युत अपघट्य का विलयन जिंक सल्फेट का होता है और कॉपर सल्फेट का होता है। फिर उसमें आप क्या करते हैं, इलेक्ट्रोड डालते हैं, किसका होता है, जिंक और कॉपर के इलेक्ट्रोड की छड़ें डालते हैं। इस प्रकार का उपकरण जिसमें रासायनिक अपक्रिया के फलस्वरूप विद्युत ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है, तो वह आपका यहाँ पर क्या होता है, गैल्वेनिक सेल या फिर विद्युत रासायनिक अथवा वोल्टी सेल कहलाता है। तो प्रोसेस क्या होता है कि आपका यहाँ पर विलयन होता है जिंक सल्फेट तथा कॉपर का, और उसमें आप यहाँ पर इलेक्ट्रोड डालते हैं किसका, जिंक अथवा कॉपर का ही। और यहाँ पर जब आप ये क्रिया करेंगे और यहाँ पर रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा आपकी उत्पन्न हो जा रही है, तो आपका ये क्या कहलाता है, वोल्टी सेल कहलाता है। तो अब देखिए वोल्टी सेल के कुछ मुख्य लक्षण दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर पहला है, पहला लक्षण बोला गया है वोल्टी सेल जो होता है आपका, वोल्टी सेल में ऑक्सीकरण अवकरण क्रिया अप्रत्यक्ष रूप में और अप्रत्यक्ष रूप में और रासायनिक क्रिया मुक्त ऊर्जा अवनमन भी यहाँ पर आपका विद्युत ऊर्जा के रूप में प्राप्त होता है। मतलब कि आपकी ये ऑक्सीकरण अवकरण मुक्त रूप में होती हैं।
अब आगे सेल में अप्रत्यक्ष ऑक्सीकरण अवकरण क्रियाएं अलग अलग पात्रों में कराई जाती हैं। जो आपकी अप्रत्यक्ष ऑक्सीकरण और अवकरण क्रियाएं हैं ये आपके अलग अलग पात्रों में कराई जाती हैं। फिर KCl जो आपका यहाँ पर है पोटेशियम क्लोराइड, और यहाँ पर NH4Cl या फिर जिलेटिन या फिर एगार एगार युक्त अर्ध ठोस लवण सेतु का कार्य करते हैं। जो यहाँ पर आपका KCl या फिर आपका NH4Cl या फिर आपका जो जिलेटिन या फिर आपका एगार एगार युक्त अर्ध ठोस होते हैं, ये आपके लवण सेतु का कार्य करते हैं, साल्ट ब्रिज का कार्य करते हैं। फिर आगे यहाँ पर है कि लवण सेतु का कार्य विभव पतन को रोकना होता है, आवेशों के समूहीकरण को रोकना व परिपथ को पूर्ण करने करके विद्युत का प्रवाह करना होता है। यदि आपसे पूछा जाए कि लवण सेतु का कार्य क्या होता है तो क्या बोलेंगे, विभव पतन को रोकना और यहाँ पर आवेशों के समूहीकरण को रोकना व परिपथ को पूर्ण करके विद्युत धारा का प्रवाह कराना होता है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई। अब आगे यहाँ पर वैद्युत रासायनिक श्रेणी क्या होती है, देखिए तत्वों को उनकी यहाँ पर अपक्रियाशीलता के घटते क्रम में व्यवस्थित करके एक श्रेणी प्राप्त होती है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, वैद्युत रासायनिक श्रेणी बोलते हैं। वास्तव में यह श्रेणी तत्वों के मानक इलेक्ट्रोड विभव पर आधारित होती है, जिसका अध्ययन आप उच्च कक्षाओं में करेंगे। तो आपने पहले भी किया होगा और आगे जब आप पॉलिटेक्निक करेंगे तो उसमें भी आपको ये श्रेणी मिलेगी। तो इसमें देखिए क्या होता है, ये आपका इस तरह की एक श्रेणी होती है। जो आपका सबसे पहला होता है वह आपकी यहाँ पर सबसे अधिक अपक्रियाशील, जो आपका लास्ट में होता है वह आपकी सबसे कम अपक्रियाशील होती है। तो वह आपका बोला गया है, तो इस श्रेणी को आप याद भी कर सकते हैं। इसके कुछ लक्षण भी होते हैं, वह यहाँ पर आपको दिए गए हैं, जैसे कि इस श्रेणी में हाइड्रोजन से अधिक सक्रिय धातुएं तनु अम्लों से क्रिया करके H2 मुक्त करती हैं। तो जो आपकी हाइड्रोजन से अधिक यहाँ पर क्रियाशील होंगी वह आपकी क्या होंगी, तनु अम्लों से क्रिया करेंगे तो हाइड्रोजन गैस मुक्त करती हैं। फिर नीचे वाली धातु ऊपर वाली धातु के द्वारा अपने लवण से विस्थापित हो जाती है, जबकि विपरीत अपक्रिया संभव नहीं है। जैसे कि सिल्वर नाइट्रेट के जलीय विलयन में कापर का तार डालने पर कापर सिल्वर को विस्थापित करके यहाँ पर क्या करता है, नीले रंग का कापर नाइट्रेट बनाता है, जिसके कारण विलयन का रंग नीला हो जाता है और ये आपकी वापस नहीं हो सकती। तो ये यहाँ पर आपका बोला गया है। फिर यहाँ पर श्रेणी में नीचे उपस्थित धातुएं प्रकृति में मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं, जो यहाँ पर नीचे वाली होती हैं, जैसे कि ये आपको यहाँ पर AU और ये आपका P T, P D, A G, ये आपको आसानी से पारा वगैरह, चांदी वगैरह और यहाँ पर आपको सोना वगैरह आसानी से यहाँ पर मिल जाती हैं, तो मुक्त अवस्था में पाई जाती हैं। तो यही आपका बोला गया है। अब यहाँ पर महत्वपूर्ण तथ्य में क्या है कि जो आपका NaCl के जलीय विलयन का विद्युत अपघटन करने पर कैथोड पर NaOH एवं H2O तथा एनोड पर यहाँ पर Cl2 gas प्राप्त होती है, जो मैंने अभी आपको बताया। वैद्युत आवेशित कण आयनन कहलाते हैं, जो जो कण वैद्युत आवेशित होते हैं वह आपके आयनन आयन कहलाते हैं। फिर यहाँ पर वैद्युत का धातु का शोधन करने के लिए कैथोड शुद्ध धातु का बनाया जाता है। फिर है वैद्युत रासायनिक श्रेणी में हाइड्रोजन का मानक इलेक्ट्रोड विभव कितना होता है, शून्य होता है।
अब आगे यहाँ पर देखिए इसी तरह आपका सब कुछ दिया है। फिर यहाँ पर धातु की संयोजकता का फार्मूला दिया है कि धातु का अणुभार, फिर धातु का भार इंटू छियानवे हज़ार पाँच सौ इंटू विद्युत का आवेश, और जो आपका एक फराड होता है छियानवे हज़ार पाँच सौ के बराबर। तो यही सब आपका ओवरऑल मिला के दिया गया जो मैंने आपको पूरा चैप्टर में बता दिया है। तो इस तरह दोस्तों आपको यदि वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो लाइक कर दीजिएगा। थोड़ा सा मैंने स्पीड में इसको कवर किया है क्योंकि थोड़ा टाइम कम बचा है और चीज़ों को स्पीड में कवर करना है, थोड़ा आप समझने का प्रयास कीजिएगा और आप भी थोड़ा यहाँ पर अपना कोऑपरेट कीजिएगा। तो चलिए गाइस फिलहाल इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही रखते हैं। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।